प्रिटेन की प्रिंस चार्ल्स में कोरोना निकला पॉजिटिव, पुरे देश में वर्तमान समय में कोरोना बड़ी तेजी से अपने पैर पसार रहा है। जिसकी जानकारी क्लेरेंस हाउस ने एक अधिसुष चारी करके दी है। वहीं उनकी पत्मी में अभी कोरोना पॉजिटिव होनी की रिपोर्ट नहीं आई है। पॉरे भारत में कोरोना की बड़ते असर को देखते वे 21 दिन का बंड़ी देखते वे एलान किया था। प्रधानमंदीर नरेंदर मोदी ने अब आमनागरिकों से एक और अपील किये जो इसके तहत उन्होंने बंद के माहौल में साथ ही नवरातरी के शुब अफसर पर हर आमनागरिक से आर्थिक रूप से कमजोर नो परिवारों को हर दिन मदद करने की अपील के राजेष्व भाग में का है कि कोरोना की सिती में भारत के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम करना है एक साथ मिलकर हम अपने नागरिकों को सुरक्षित रख सकते हैं आपकी जानकारी के लिए आपको वदादे उक्त बाते अमेरिका के वाईट हाउस और संसत के दोनों दलों के नेताओं के बीच हुई है इतना ही नहीं दोनों दलों के नेताओं के बीच अरच्वेवस्था को दो हजार अरब जॉलर का रहात पाकेश देने पर भी सहमती सौरब गांगुली देंगे 50 लाख रुपे कोरोना के बढ़ते असर के बीच और लगा था इसकी संख्या में हो रहे व्रधी को देखते वे अब BCCI अध्यक्ष सौरब गांगुली ने भी मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाया है जिसके तहत उन्होंने हाली में लोगों के मद क्रिकेट स्टेडियम को कोरोना की जाज के लिए साथ ही वहाँ लोगों को रखने के लिए भी सहमती दे दी थी कोरोना की सिथी को देखते वे प्रधानमती नरेंद्र मोदी ने और रश्या के राश्चपती पुतीन ने फोन पर की बात कोरोना के बच्चल सर को देखते वे उपाय पर बातचीत हुई होगी क्यूंकि रूस इस समय में कोरोना को काफी हाथ दगनियंत्रन कर पार है क्यूंकि अब तक रूस में कोरोना के केवल एक ही जिन्दगी गई है वहीं कुल मिलाकर अब तक महां पर 658 मामलों की पुष्टी हुई है वहीं भारत की बात करें तो यहाँ पर कोरोना के मामलों में 600 का आकरा पार हो गया है सभी नाशनल हाइवे पर अगले आदेश तक नहीं लिया जाएगा टोल नितिनगटकरी के आदेश आनुसार आने वाले कुछ समय तक सभी नाशनल हाइवे इस पर किसी भी व्यक्ति से टोल नहीं लिया जाएगा क्य की प्रधानमंदी नरेंद्र मोदी ने कुछ दूनों पहले इस समूचे भारत में 21 दूनों के बंद का ऐलान किया था, उसी को धियार में रखते पे नितिन गट करी नहीं है, पैसला सुनाया है, महीं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे, कोरोना से अब तक भारत में 600 सी ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं, महीं कुल मिलाकर 15 लोग अपनी जिन्दगी गबा चुके हैं, पिश्टे कुछ दूनों में 30 प्रतिशत बढ़ा डेटा का इस्तमाल, COAI ने हाली में सभी मुबाइल यूजर से डेटा नेटवर्क के इस्तमाल को लेकर एहम ऐलान किया है जिसके थे, COAI ने यह साफ कर दिया है कि बीटे कुछ समय से, खास कर कि जब से प्रधानमंती नरेंदर मोधी ने बंद का एलान किया है, तब से डेटा का उपयोग लगभग 30 प्रतिशत ज्यादा बढ़ गया है, ऐसे में हम सभी आमनागरिकों से आगरह करते हैं कि डाटा क इस्तवान आवशकता अनुसार ही करें ताकि आवशक सेवाएं संचार को आसानी से चलाए जा सकें, याधो जब से प्रधानमती नरेंदर मोधी ने बंद का एलान किया है, तब से लोग घरों में रह रहे हैं और ऐसे में लोगों के पास सिर्फ टीवी और मोबाइल फोन का अविकल्ब बचा है और यही कारण है कि इंटरनेट के इस्तेमाल में अचानक से इजाफा देखा गया है, राजी में तीन महीने का राशन मिलेगा एडवांस में, कोरोना के कारण घर में रहने को मजबूर हुए सभी लोगों का ध्यान में रखते वे, सरकार ने एहम पहल क बढ़ा कर साथ किलोक्राम प्रतिव्यक्ति करने का फैसला किया है, जिसकी जानकारी सूषा एवं प्रसार worksheet मंत्री प्रकाश जावेड करने बैठा के बाद ही किये, इतना ही नहीं प्रकाश जावेड करने अपने द्वाराजारीकी के सूषा में यह भी कहा है कि केंदर सरका के सभी कर्मियों के अलावा अनुबंध पर काम कर रहे हैं, सभी कर्मियों का भी वेतन मुहाया करवाया जागा, साथ ही उनसा भी आम दागरिकों से बंध के दोरान भी अवश्यक सुविधाओं की उपलब्धता रहने का दावा किया है। तो भाजपा की अध्यक्ष जेपी नदा की अध्यक्षता में बुधवार को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये पार्टी के एक बैठेक में यह फैसला लिया गया है। इतना ही नहीं, भाजपा ने यह जिम्यदारी पार्टी के तक्रीबर एक करोर कारेकरदाओं को दी सुनील ग्रोवर ने एक मज़दार मीम शेयर करते हुए लोगों को घरों में रहने की दी सलाह। कोरोना से लगातार बढ़ते असर को देखते हुए लगातार प्रसाशन साथी साथ कई लोग सभी आमनागरिकों से घर में रहने की अपील कर रहे हैं। इतना ही नहीं, बॉल मीडिया पर काफी ज्यादा ट्रेंड कर रहा है। इसमें सुनील ग्रोवर लंबे बालो में बैठे नजर आ रहे हैं, उन्होंने मीम के माध्यम से बताने की कोशिश किये कि कोरोना की वज़े से घर से निकलने के लिए मना किया गया है, अगर कोई निकलता है तो उसे पुलि आए के लबाला ना भूले, धन्यवाद!